हेलो दोस्तों नमस्ते आज मैं भीवो वी सेवन फ्लॉस कि इसमें डिस्प्ले कुछ भी सोनी कर रहा है कि देखते हैं इसमें क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है उसका पता करते हैं कि अधिक और इसका किस तरगे से सोलुशन निकाल सकते हैं और इसाइट किसी ने उच्छी तरफ से खोला रखा रहा है यह बनाने की कोशिश कर रखे हैं लेकिन बनाने की कोशिश तो कि हुआ ग्यूंनी हम उस चीज़ को समझते हैं तो यह देखो मज़ए इसे मैंने चार्ज लगा लेकिन देखो उसी सो कर रहा है ठीक है तो मैंने सब कुछ करके देख लिया और करके भी देख लिया खुश नहीं तो एक बार मैं इसमें आपको दिखाना चाहता हूँ कि एक्जूली प्रॉब्लम क्या है और कैसा है ठीक है और देखते हैं और किस तरीके से बनते हैं यह मैंने आज काफी दिन के बाद यह मेरा फैला वीडियो है ठीक है बहुत ज्यादा दिन हो चुका था जो मैं वीडियो अपलोड नहीं कर वा रहा था तो आज मैंने अपने आफिस पहुंच के आज यह वीडियो बना रखी है तो आप देख लेजीगा यह देखो यह चीज ह कैसी आप देख सकते हैं उसको सारा आप एक दमसे देख लो तो यह पहले रगा रहा है इसको निकाल देते हैं कि अब अच्छा से जवाट कोई प्रोलम नहीं है लेकिन को अच्छा नहीं लग रहे तो इसको निगाल देते हैं तो वीडियो थोड़ा लंबा बनने आला है मैं एक भी किलिप इसमें नहीं काटूंगा तो नहीं तो इसमें फॉस्ट फारवड करूंगा तो यह थोड़ा बहुत लंबा बन सकता है ठीक है और एक सायद काम की चीज़ होगी वह चीज़ आप हो थोड़ा गौर गर देखना हो कि प्रोल्म कहां से और किस तरीके से आ सकता है ठीक है एक ड़िए पहले से क्याए हुआ है once कर मैं आपको फिर दिखा देता हूं यह देखन्on ऑक इї चीज़ पहले से काम कर चुका है और प The different इसमें के सारे कुछ चेंज हो रखे हैं, देखने में कुछ है इसा लग रहा है, तो एक बार देख लेते हैं कि इसमें प्रोलम किस तरीके का है, इसमें पहले तो मैं गपेलियू चेक कर लेता हूं, ठीक है? क्योंकि देखो इसका स्केमेटिक मेरे पास है नी, लेकिन मेरी को कि थेओरी के इस्टाप में चलके काम करना होगा ठीक है तो समझते हैं पहला इस चीज को और किस तरीके से काम होगा वह देखते हैं हो गया नहीं होगा वह भी देख लेंगे ठीक है एक मिनिट माल्ट मिनिटर्स कुछ काम नहीं कर रहा एक से गया नहीं है देखो एक ग्राउंट एक साइट और एक साइट दो सो अठाशी दो सो नब्य वैल्यू जोई दो सो नब्य दो सो नब्य दो सो नब्य कुछ तीन सो देखने में तो लगवाग ठीक ठागी लग रहा है लेकिन थोड़ा कुछ यह पर ज्यादा होना सही है था 20-30 का अंतर होना सही था देखते हैं क्वूभ झाल क्याने हो एग्मेमी शुकं करनेकट करके देख लेधें पॉर्ड के साथ और चार्ज लगा कर देखते हैं त्यक्छ St है और हरी घ्री क्या बनता है क्योंकि वह मिसमें पॉल्टेज भी चेक कर लोटेश कितना स्थे रहाए होना ज़रूर ही है ठीक है तो मैं एक नेट है यहां पर थोड़ा सा इसको ने में इस पहले में थोड़ा सा इट हो रहा है ठीक है तो एक बार देखते हैं ठीक है पहले बोल्लेच चेक कर लेते हैं बोल्लेच क्या आ रहा है और क्या नहीं आ रहा है ठीक है और उसके बाद देखेंगे कौन सा कॉम्पोनेंट गरम हो रहा है या आई सी गरम हो रहा है वो हमको देखने के बाद ही बता चलेगा तो पहले बोल्लेच चेक कर लेते हैं इ एक मिला लेते हैं यह देखो कि यह हमारा कि सारे कुछ कंपोनेंट और मैं इसमें सबका पोल्टेज चेक करूंगा अभी जहां-जहां बेल्व चेक किया था पहले चार्ज लगा देख लेता हूं एक सेगन जल रहा है इसमें से तुमा आ रहा है तो पैल्यू भी दे रहा था तुमा भी दे रहा है लेकिन जो एड़्जेस्ट वाले कॉम्पोनेंट थे में भी वो नहीं लगा रखे हैं आपर देखो हुआ जाने अलिवे सेसराख और आपे देखलो बनेट सेन और डीला तुमाकाशण करेब जहां पर आना चाहिएता था 5-8 यहले वोलेडेज यहां तक पौहँचनां एहां तक आ रहा है लेकिन एक सेगे ना देखो यहां तक कोई टेंशन है लेगिन यह देखो जैसे कोई को पार कर रहा है तो पॉल्टेज नहीं आ रहा तो फिलाल हमारा एक का सर्गेट जो अभी कंप्लीट नहीं है ठीक है तो एक बार हम इसको निकाल के देख लेता हूं को निकाल के मैं जंपर या कुछ रजिस्टर या कुछ लगा के देख लेता हूं क्या कंडिशन होती है क्योंकि अगर कुछ भी चीज लगाओगे में भी मेरी को लगता है क्योंकि यहां पर लगना चाहिए या तो आपका एक अपसिटर जो है एकदम कम बैल्यू का लगा रखा है ठीक है क्योंकि यहां पर आपका 20 22 24 25 30 पोल्ड तक आ सकता है तो अगर उससे छोटा कंपोनेंट होगा तो फिर काम नहीं करेगा यहां पर तो इस चीज़ को हमें समझ के लगाना से है ठीक है आपको भी भी चेंज करोगे तो इन चीज़ को जड़ा ध्यान से यहां पर कौन सा कंपोनेंट लग रहा है अब करेंगे वह नहीं होता है यहां पर आपको यहां पर कंप्लेट क्या वैल्यू का कित्ता वॉल्टेज सब कुछ देखके लगाना पड़ेगा ठीक है एक कंप्लेट रिशाप से निगल भी नहीं रहा है नहीं तो इसको अभी तक निकल दाना चाहिए था अब हीड नहीं दोंगा इसमें इसमें नहीं चलाओंगा क्योंकि सामने शीप यह यह है तो थोड़ा आइरन से निकालने का कोशिज करते हम तो एक मिनेट अट आप यह हमारा कॉयल निकल चुगा है यह हमारा कोईल निकल चुगा है है मैं यहां पर कुछ लगा के देखता हूं अब इसमें देखो एक्चुली अभी कुछ नहीं कह सकता है पहले मैं कुछ लगा के देख लेता हूं अगर वह भी जल रहा है तो हम यह समझेगे कि जो नीचे का क्यपसिडर है है वह कम बेल्यू का लगा रखा है ठीक है जो इसमें होना चीए था वह नहीं है क्योंकि यहां पर लगने वाला कोई भी कंपोनेंट हो तो उसको तीस पॉल्डेज पॉल्डेज 20 पॉल्डेज सेन करना होता है तो अगर उससे नीचे का होगा दौस पॉल्डेज छे पॉल्डेज एसे करने वाला होगा तो मैं भी एक काम नहीं करेगा ठीक है तो जिसके बज़े से अमारा जो इसमें लगा हुआ जो भी कंपोनेंट है उसको जलाएगा है क्योंकि उसकी तो क्यापासिटी होगी नहीं ठीक है तो वह सारा करेंट कराउ जो छोड़ा सा कंपोनेंट लगा के देख लेता हूं वह मैने रिजिस्टर लगा दिया है यह नहीं पर थोड़ा वीडियो हो गई थी और मैंने किया गया थे स्क्रीन स्लीप मोड में चला गया था तो पता नहीं चला यह देखो यहां पर मैंने रजिस्टर लगा चुगा हूं और इसकी देखते हैं वो तक यह चार्ज लगा गया देख लेते हैं और वोल्टेज चेक करने की कोशिश करते हैं ठीक है कि देखो मैंने सिरफ रजिस्टर लगाया हुआ है यहां पर मैं इसमें जंपर भी कर सकता था लेकिन हम उस तरीके से इसका पता नहीं चलेगा तो मैंने इसमें थोड़ा सा लो वैल्यू का रजिस्टर लगा रखा है ठीक है जो फ्यूजबल रजिस्टर भी पोल सकते हैं इस इसको लगाना कोई फरक नहीं है है तो मैंने एक बार देखते हैं इसका लोड़ उठा ले पाता है या नहीं पाता अगर आगए गार जो क्यापशिटर थे प्लस recognise अब अगर बह्या सब्सक्कुने नहीं दिखर को धार करा थेल्याहा है तो यह दिक्कत फिर चना सकता है फि कि यह मैंने कंप्लेट फेक कर दिया और यह लगाया जर-जर कि देखा दुआ मतलब वह जल गया ठीक है तो निकाल के देख लेता हूं कि तो जला क्यों एह रहा है जल चुका है भी भी तो मेरी को एक बार क्यापसिटर को भी उकाड़ना ही पड़ेगा ठीक है लगता यह गलत लग रखाया है तो मैं इसको एक बार अटा के देख लेता हूं कि दिखर्ण है ना है जाखंगतन है आप एंदेग्स बार है यहे रहा और जिसलीन का कहिंसे भी लगा सक्ता हूं ठीक कोई भी लाइट सेक्षर्ण का से में लगा हूँ तो उन्ड ₹刃 नद्ण और लाइट यह आदार में लगा होगा तो मैं किसी भी भूल्ड को लाइट का यह दोनों कंपोनेंट निका आराम से लगा कि इसमें कोई टैंसन को राली बात नहीं अगर आपको दिखकत है तो आप इसने स्टेमेटिक में इसका वैल्यू देखो और कोई भी कहीं से भी इसको उठा सकते हो आप लगा सकते हो जो यह वैल्यू गाए जितना बोल्डेज इसका होता है और जितना वैल्यू होता है आप दोनों चीज देखे इसको उतार पाओगे या लगा पाओगे नहीं तो एक काम न लेते हैं अब किसी का भी लाइट शेक्शन चूँ ठालो कोई दिक्कत नहीं वह लेकिन शिरफ लाइट शेक्शन का होना चाहिए उसे बाहर गाओगा तो फिर काम नहीं करेगा तो मैं इसको कैपसिटर के मुव में जंपर दे दूँगा झालो को करेंगा है इसको में धाया बैस Poli जब करेंगा है यसा मैं सामने ओर लाइन दो यहां अधा दिक्क रख्का यह कर डिक्वानिंगा है यह वह वह को जो आएक आ है कि यह देखू कि बोलुप प्रोफर आ रहा है यह देखू कि यह रहा तो मैं इसमें देखता हूं कौंसा कॉंपोनेंट लगा सकते हैं नहीं किसी और बोर्ड से लगाना पड़ेगा घूर को मेरे पास ड्याम सुमका बोर्डें अदयर्ण उसका रहो हमें आता हैै तो देख लेते हैं सामने दो रहा एक दोनु निकाल लेती हैं अब कहा से निकाल रहा है क्यों निकाल रहा है वाली बात नहीं होती है इसके लिए आपको लाइन देखना ही पड़ता है ठीक है जब तक आपको लाइन समझ में नहीं आएगा तब तक आप कहां का component का क्या रहता है वो आपको समझ में नहीं आएगा तो इसके लिए थोड़ा बड़ सरगीड जानना भी जरूरी है ठीक है मैं दोनों component उठा लेता हूं मैंने क्वाइल भी उठा लिया और यह क्वाइल भी उठा लिया चलो पर भी साइट कर लेते हैं ठीक है देखो दोनों कंपोनेन्ट को मैं इसमें अटेश करूंगा क्योंकि ये जो चैपसिटर ए फ्रोफर फेल्टेज वैल्टेज के लीउ और कैसे क्योंकि हर कोई कि मैंने आगे भी पताया है लाइट सेक्षन का पोल्टेज कितना रहता है और कॉंपोनेंटे का मिनिमम पोल्टेज भी वह रोनाच सही है तब ही काम उपाएगा नहीं तो इसका काम नहीं होगा आप जितने दिन भर भी लगो तो देखते हैं इसे काम होता है कि नहीं होता हमा कि लगा देते हैं लेकिन एक साइड का प्रिंट उखर लगाया तो क्याइल की एक मुक को मेरी को क्या बसिटर से जम भर देना या सोल्डर करना पड़ेगा नहीं तो गाम नहीं बनेगा अधिक है तो देखते हैं क्याइल को लगा गाए एक मिनिट एक टंग से अच्छी तरक से तो पगड़नी पा रहे हैं एक मिनिट वे रहा एक सिगन ने चलो अब देखो तो इसके एक साइट तो लग चुका है लेगिन दूसरा साइट अभी बहार है तो हम क्योंकि नीचे का प्रिंट वे नहीं तो इसको हम सामने में क्यापसिटर जो भी लगाया थे उससे हम सोल्ड कर देता हुए जिसकी बज़े से क्योंकि इसका लाइन भी इसी में जा रहा है तो हम लाइन कंप्लेट कर देते हैं अधिक है चलो है कि अधिक है यह देखू है कि अधिक है यह रहा है यह हमारा शोल्डर हो चुका है ठीक है तो देखते हैं कि इसमें रिजल्ट पोजिटिव बनता है और निगेटिव बनता है ठीक है कि अधिक है यह देखू यह तीन सो साथ आठ नो दस च्छीग लग रहा है तिन सो बंदा च्छीग लग रहा है कि यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है अभी देख लेते हैं एक मिनेट थोड़ा सा जगा को साप कर लेते हैं और इसको फिर प्याक करके देखेंगे ठीक है और प्रोपर सो होता है कि नहीं होता है यह होगा हमारा साफ अब देखो इसमें एक बार सेट को प्याक करके दिखाना चाहता हूं ठीक है इस सेट वाय और निवा हम पहले उस चीज़ को देख लेते हैं कि मैं इसको प्याक कर लेते हैं कंप्लेट देखते हैं होता है कि नहीं क्योंकि अब तो इसको आइद हो जाना चुछिए था क्योंकि मैंने प्रोफ और वैलिवी के कंपोनेंट जोए वो लगा चुक्या है इसमें तो देखते हैं एक बार होता है कि नहीं होता जैक एक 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 एरा यह मैंने प्याक कर चुका हूँ, देखिए अब आप, यह चार्ज लगा दिया, एक मिनिट है, यह रहा, एक मिनिट, चलो, यह देखो, चार्ज लग चुका है, एक मिनिट, पाउर दबा के देख लेता हूँ, चार्ज से शिर्फ लाइट दिखा रहा है, शायद चार्ज में कुछ दिखाती है या सबोर्ट नहीं कर रहा, यह लगा दिया, चार्ज, एक मिनिट, यह देखा, एक बार दबा के देख लेता हूँ, बैटरी लो एसायथ, एक से गेना, यह रहा हूँ, ठीक है, तो बैटरी लो भी है इसका, और चार्ज, कभी लग रहा है, कभी छोड़ा है, तो अमारा काम अभी ओचुका है, ठीक है, मैं इसको चार्ज, कभी लग रहा है, जार-जार क्लियर कर लोंगा भी, तो सबसे पहले तो यह आपको यह समझ में होने से कि कौन सा कंपोनेंट कहां पर लगता है, और उसका अम एल्यू क्या होना चाहिए, बहुत सबसे ज़रूरी है, और इसके लिए आपको थोड़ा बहुत जानना ज़रूरी है, ठीक है, कही इसे सीख लो, या कुछी स्केमेटिक देख लो, कुछ डाइगराम देख लो, बहुत चीजे ज़रूरी है, जाना ओनलाइन का चुगा है, तो बहुत ज़रूरी मिल सकता है, बेभी, तो इस चीज़ को आप त्यान में रखना होगा, हर किसी चीज़ का, तब जाके कुछ काम बन पाएगा, तो अंदाजी के बर में कोई भी कॉम्पोनेंट उठागे लगाने से साइध हमारा काम नहीं भी हो सकता है, इस मामले में, क्योंकि दो तिन जगा इसे सेंसिटिव होते हैं, जहां पर आप, जहां दो तिन जगा क्या में तो सभी जगा ऐसे होते हैं, लेकिन क इस बेल्यू का कॉम्पोनेंट है, वही लगा हो गया, ठीक है, तो उतार भी नहीं सकते हैं, चलो किसी में तो आप उतार गए पी काम करा सकते हो, लेकिन इसमें बहुत सारे जगा आप उतार भी नहीं सकते हो, ठीक है, तो मैं एक बार बोल्टे चेकर के दिखा देता हूं ओल्टे में ओल्टे में दिखा रहा है, मतलब वह 20 पोल्टे से भी उपर ले रहा है, यह देखो, मैंने 200 के रेंजर में लगाया, यह देखो, 31 पोल्ट तक दे रहा है, 31 पोल्ट, तो किसी ने वाली कंपोनेंट बहुत सारा कुछ चेंज कर रखा है, इसमें देख लो, जित तो किया, लेकिन चेंज करने का तरीका नहीं हुआ, अगर वह हो जाता था, काम हो जाता, थेंक्यू, बेरी, बेरी मैंच,